जैसी आराम क्या है आज का विचार भारत विचार में सबसे पहले मैं आका हार्दिक स्वागत और अबिनंदन करता हूं दो सुमित पीर शो में और हमेशा की तरह आप से यही कामना करता हूं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो को लाइक करें इन्ह डेली इंगली शो भी लेकर आने वाले हैं और अगर महाकाल की इच्छा रही तो जल्दी ही दो तिन दिन में इसका भी शुबारम करेंगे आपका प्यार और स्ने मिल रहा है आपका सब्सक्रिप्शन मिल रहे है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे मेंबर्शिप सब्सक्रिप्शन बिलकुल फी है जारा विलंब न करते भगवान श्री गनेश का नेम लाम लेते हैं आज का श्री गनेशा करते हैं देखिए आज बहुत इंपोर्टन विशे में आपके समक्ष लेके आया हूँ और इस विशे पे बात करना बहुत जरूरी है आज बात हो हमारे संसद पर अटैक हुआ है ऐसा माना जा रहा है कि एक संसद में एक विश्टर गैलरी होती है जिसमें लोग आकर पार्लिमेंट की प्रोसीडिंग्स क्या हो रही है वो सब देखते हैं उसके लिए आपको एक पास देना पड़ता है जो आपको पार्लिमेंट से भी मिलत है करीब छे लोग का ग्रूप है जिनको इसमें सलगन पाया गया है इसमें से चार लोग कुछ उल्टी सीधी हरकते करने लगते और दो लोग दो लोग कूद जाते हैं पार्लिमेंट का जहां अधिवेशन चल रहा था विस्टर गैलरी से इसमें बैलिस साल की नीलम जो हरिय पर एक बड़ी सुरक्षा में सेंद लगी है हमारे पार्लिमेंट में और आप बताएं कि इसका रेलिवेंस क्या है ठीक आज से बाईस साल पहले आज ही कह दिन हमारे मंदिर में डेमोक्रेसी का मंदिर ऐसा पार्लिमेंट उस पर हमला हुआ था आपको वह गया होगा अफज गूरू वाले लोग इन्होंने हमला किया था हमारे सम्विधान पर हमारे पार्लिमेंट पर और मैं बताओ आज से आज ठीक उसी दिन उसी समय फिर एक काइंड अफ हमला होता है देखिए ये गैस जहरीली भी हो सकती है ये गैस कुछ भी हो सकता ये बं भी हो सकता थे कुछ सवाल ये है इतना बड़ा इतना बड़ी चीज पार्लिमेंट में गई कैसी इतनी बड़ी सुरक्षा की चूप हुई कहां से किस से हुए इस चीज का ध्यन करना जरूरी है और मैं आपको आज बता दूँ आपने सबने देखा होगा कि ये काफी वाइरल नियो चल रही है प क्या ये उसंबले की रहसल था क्या ये यलो गया चोड़ने का मतलब था कि ये बताना कि हम आपकी सुरक्षा को बेच सकते हैं और हम पार्लिमेंट तक आ सकते हैं क्या ये हमें जताना था कि आपकी सुरक्षा कितनी कमजोर है क्या ये हमें बताना था कि आपके आया तो कितने मैं दो दिन पहले की बात करूँ बिलकुल मैंने पर एपसोड कवर किया था उस दिन अगर यह गटना होती तो कितनी बड़ी सुरक्षा में सेंद लगती तो क्या हमें मैसेज दिया जा रहा है क्या अगर मैं इसके तार जोड़ू तो पाकिस्तान मीडिया पे सा पाकिस्तान मीडिया को कह रहत है भारत का मुसल्मान के से छुप बैटा और जबकि यह दोनों में से कोई मुसल्मान नहीं है बाइद दे चार लोग इसमें सलगन पाये गए चार गिरिफतार हुए दो अभी फरार है इनकी तलाज जारी है मुझे लगता है यह कोई जिसे हम मिद्भाई शाह, मोदी जी, राजनाज जी, कौन था इनके निशाने पर अगर मैं आपको बताओं थ्रेट पर्सेप्शन यहां इस देश में सबसे जरा माने नहीं प्रधान मंत्री जी का है इसमें कोई भी गैस हो सकती थी आपको याद होगा बोपाल में मीथाईल आइसो लोल तक दिखती है हम के आपको समझ awak हमारी मारक श cris har behaving हो सकते है इसमें मैरा आथ हो सकता है इस में एक रिंक्रस इंठी यहां करशान देना खालिस्तानी पन्नों जो है इसका भी कुछ लेना देना हो सकता क्योंकि यह सारी कडिया जुड़ती है तो माने नहीं हमारे जो स्पीकर साब है ओम बिरला जी उन्होंने इस पर वक्त तवी दिया और यह बताया उन्होंने बहुत बड़ी सुरक्षा में चूक हुई बहुत ब यह बता दिया यह नहीं कि कोई भी आके कुछ भी कर जेगा बैठे रहें कि अब डर पोगनी नहीं ऐसे मारा ऐसा पीटा ऐसे घुसे लात बजाए उन पे कि उनकी ना नहीं याद आगए पर आज हमारी सुरक्षा एजेंसियों ने काम किया चोकन थे हमारे जो मार्शल वहा विदेश की सुरक्षा करने के लिए सक्षम है बट अब जो मुझे प्रक्रण होता नजर आ रहा मुझे दर लग रहा है किसका राज़तिकरन होगा सारी विदेश जो विदेश तो विरोधी पार्टिया पोजिशन पार्टिया है वो जुड़गी और वो कही ने कहीं है कह र याज बात आ गए हैं यूटी की आज बात आ गई है एक सात होने की देखिए अभी कृस्पिस का परवाराश होने वाला अभी कि अब एक नियु एर की ये घो फॲिड अस होता वो होता है अगर आप देखें दो दिन पहले ही मैंने आपको ने आइडी अफ ने बिलकुल बिलकुछ हेताम नहीं दिए क्रिस्मस के आसपास यह मास के आतंगवादी और जहादी कहीं पर भी कुछ गटना कर सकते हैं यह भी बताया गया था कि दुनिया में काफी देशों में सिलिपर सेले अक्टिवेट हो गई है मैं देखिए मैं कोई यह लिए लिए मारी माली जी इसमें कुछ आसा तरल या ऐसा बहुआ ने करे बहुआ ने करे प्रिय घटना गट जाती तो कितना बड़ा सवाल या निशान लगता भारत की सुरक्षा विवस्ता पे इस चीज का चिंतन नमनन करने की अवशकता है और देखे तो आस देने का हमारे भाचपा की MP साभ ऐ है तो ऐसा दो नहीं उन्होंने किसी रहा चलते को पास दिया थहा अगर उन्होंने पास दिया या किसी के कहने पे पास दिया गया है तो यह लोग क्या थे, इनकी motivation क्या है, यह क्या करना चाहते थे, यह हमें जताना चाहते हैं, यह मीडिया को आना चाहते हैं भारत की सुरक्षा ववस्ता कई सारे प्रश्णी है कई सारे प्रश्णी में बहुत परेशान होगे मेरे पास कोई जवाब नहीं नहीं है पता नहीं वैसे भी यह 13 डिसमर मेरा पत्समान मानना कि कुछ नहीं कुछ 19-20 होने की संभावना रहती यह खबर जब टीवी पे चली ये खबर जब सोशल मीडिया पे चली मेरे रोंगटे खड़े हो गए हम आपको अज कुछ चित्र दिखाते हैं कुछ तस्वीरे दिखाते जरा इन पर देखे जरा भी अगर आप ये चित्रों तस्वीरे देखे इसमें देखिए कि ये बिल्कुल प्लैंड था और एक हमारे MP साहब तो ये कह रहें कि इनके जूते में भी कुछ था माली जी इनके पास कोई नोगिली चीज होती कोई तेज सरार चीज होती तो ये ये चुक हुई कैसे कोन इसमें स है जो बारत में रहता है भारत की खाता और उसी थाली में छेद करता है इसे सतर करहने की जरूदत है और याद रखेगा एक चीज एनीमी एजेंट्स डू नॉट लोग एलियन ये जो विदेशी एजेंट होता है कोई काली हैट और काला मफलर और काला जैकेट और जो जेम् कौन सर्प बता हूं मोल्स को 10 साल 15 15 साल इंफिल्ट्रेट कराके रस्ट करा जाता और एक दिन उनको यूज किया जाता है देखिए जो हमारे विरोधी है इन्होंने लास्ट है पार्लिमेंट के एटक से कुछ सीखे इन्होंने भी कुछ लेसन लिए अब इन्हें यह तो ने उनका चित्र है कि माननी प्रधान मंत्री मोधी जी वहा नहीं थे, हमिज बाहिश्या नही थे, और हमारे गढ़ माननी लीडर नहीं थे. नहीं देखे, कांग्रस बी जे पी की बात निए, देश के सम्मान, मान सम्मान और सभिमान की बात है. और ऐसी परिस्तितियों में जब election होने वाला है, आप मुझे हमेशा कहते थे, कि सुमित भाई, अभी election आने वाला है, कि कोई political खत्रा है, कि मैं आपको हमेशा कहता था, खत्रा political नहीं है, खत्रा के वल एक है, खत्रा है, जियो political, political खत्रों से निपटना भाजपा को मानिनी प्रदान मंत्री जी को आता है, अभी तीन-तीन स्टेटों में शांदार विजय हुई है, नए युवा प्रत्वाशाली तीन मुख्य मंत्रियों का चैन हुआ है, तीन सो सत्तर पे मानिनी सुप्रीम कोट ने महर लगा दी, जहादियों और पाकिस्तानियों की इतनी जली पड़ी है कि हर छेद से लिटरली दुमा निकल रहा है, ऐसे मैं यह किस हद तक जाए, कहां तक जाए, कुछ नहीं पता, न्याई, और न्याई । डिमोक्रासी का मंदिर है हमारा पार्लिमेंट। और देखिए पार्लिमेंटियरिन कॉंग्रेस का हओ, पार्लिमेंटेरियन TMC का हो हमारे राजनेतिक मतबेद हो सकते है राजनेतिक लिए हमारे विचार नहीं मिल सकते है पर जहां देश की अखंडता और एकता की बात आएगी जहां मान सब्मान सोब्यमान की बात आएगी जहां जीवन और रक्षन की बात आएगी हम एक है और आज हमें ये मेसेज पूरी दुनिया को देना आज हमें कृप्या करके इसका राजनितिक करन नहीं करना और मैं आपको जाते-जाते एक बात बोल दूँ अगर ये गटना पारलिमेंट में हो सकती है टू पॉइंट फाइव एनमी याद रखिए इस पॉइंट को ढूणना इसको इडें करेंगे कि किसी भी आतिताई और आसुरिक शक्ती के जो भी उन्होंने प्लैन बनाए है जो भी उनकी परियोजनाए है उनको हम नियस्त कर देंगे उनको हम निश्क्रिय कर देंगे और दिखा देंगे कि भारत लड़ना भी जानता है भारत जरुवत पड़े तो घर में पिया अपने आंक नाक और कान खुले रखे कोई भी चीज आपको लगे कि भाई कुछ गड़बड है तो जो हमारी अथार्टीस हैं उनको आप रिपोर्ट करें खुद उसको एंडल करने की कोशिश ना करें कि मैं इसी समय इसी के साथ अपनी वानी को वराम विराम देता हूं कि समय की सीमा भी है और आपको यह बता दू जो मेरा पेड़ एडवाइजरी है जो में एक वीडियो है यह आप जारा देखें अपने यहां वीडियो देखा आपने इमेल भी देखी वेबसाइट पर जाएए इमेल पर इमेल पर हमें संपर्क कीजिए बाकि सारी डिटेल आपको वेबसाइट में मिलेगी और जाते-जाते हमेशा की तरह आज महाकाल का सादर अविनंदन क्यों सब कुछ ठीक रहा उनकी अनुकंपा बनी रहे और उनकी कृपा बनी रहे भारत माता की जाए वंदे मात्रम हो जादे आते हार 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 महादेव